Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम जानेंगे कि Sambandh banaane samay यानी कि इंटरकोर्स के दौरान जो फीमेल पार्टनर है यानी कि जो महिला है उसको पेन होने के क्या-क्या कारण होते हैं। देखिए, फर्स्ट टाइम पेन होना नॉर्मल बात है, ये सब जानते हैं। अगर आपको हमेशा पेन हो रहा है यानी कि जब भी आप इंटरकोर्स करते हैं आपको पेन होता है, तो इसके पीछे कई ऐसे गंभीर कारण होते हैं, कई ऐसी गंभीर बीमारियां होती हैं जिससे कि आपको पेन होता है। तो इसलिए समय रहते इस प्रॉब्लम को जानना है कि किस वजह से हो रहा है और उसका ट्रीटमेंट लेना है, अपनी गायनेकोलॉजिस्ट से मिलना है और ट्रीटमेंट सही समय पे लेना है और इस बीमारी को, प्रॉब्लम को ख़त्म करना है। तो आज हम ऐसे सात कारणों के बारे में बात करेंगे जिससे कि जो फीमेल पार्टनर है उसको पेन हो सकता है। अगर इनमें से कोई भी प्रॉब्लम है आपको तो आपको समझना है और ट्रीटमेंट लेना है। तो उसमें से सबसे पहला कारण होता है ड्राई वेजाइना। जी हाँ, ड्राई वेजाइना अगर आपकी है तो इंटरकोर्स करने समय आपको पेन होगा, क्योंकि नॉर्मली जब हम इंटरकोर्स करते हैं तो उस टाइम पे जो फीमेल पार्टनर है उसके हार्मोनल चेंजेस होते हैं बॉडी में और म्यूकस निकलता है, जिससे कि जो वजाइना में ड्राइनेस की संभावना नहीं होती और पेन नहीं होता। पर जिन महिलाओं की ड्राई वजाइना की शिकायत है उनको जो है म्यूकस नहीं निकलता और पेन उनको हो सकता है। तो चलिए जान लेते हैं दूसरे कारण के बारे में। दूसरा कारण होता है मेनोपॉज। जी हाँ, एक एज यानी कि 45-50 के बाद जो महिला है उसका पीरियड आना बंद हो जाता है। तो इस टाइम पे बॉडी कई ऐसे हार्मोन्स के उतार चढ़ाव से जूझ रही होती है, हार्मोनल प्रॉब्लम हो रही होती है, हार्मोन की कमी हो रही होती है। तो इस वजह से भी महिला को सेक्स में इच्छा ना होना या फिर इंटरकोर्स करने के दौरान पेन होने की संभावना हो सकती है। तो ये भी एक कारण होता है। तो इस टाइम पे आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना होता है, ये आपकी बॉडी हार्मोनल प्रॉब्लम की वजह से इस तरह से रिएक्ट कर रही होती है। बात कर लेते हैं तीसरे कारण के बारे में। तीसरा कारण होता है वेजिनिस्मस, यानी कि इंटरकोर्स के दौरान महिला को जो नीचे की मसल्स होती हैं वो टाइट हो जाती हैं, यानी कि ये एक तरह की साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम होती है, यानी कि महिला को इंटरकोर्स से डर लगता है, यानी कि Sambandh banaane से डर लगता है। तो इसलिए जो जो मसल्स होती हैं आपके नीचे एरिया की वेजाइना के आसपास की, वो टाइट हो जाती हैं, जिससे कि महिला को जो है पेन हो सकता है इस टाइम पे। तो इस तरह की साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम कई महिलाओं को होती है, तो इसका आपको सहारा लेना पड़ सकता है, ट्रीटमेंट की आवश्यकता आपको पड़ सकती है। तो ये भी एक कारण होता है सेक्सुअल इंटरकोर्स करने समय पेन होने का। चौथे कारण की हम यहाँ पे बात करेंगे वो है आपके पेल्विक मसल्स में, यानी कि आपकी पेल्विक जो एरिया है, निचला जो आपका कमर वाली हड्डी है, उसमें सूजन होना। जी हाँ, कई बार ये सूजन आपके जो बच्चेदानी है वहाँ तक पहुँच सकती है, तो इस वजह से महिला को इंटरकोर्स करने समय पेन हो सकता है। कई बार इन्फेक्शन भी हो जाता है, तो उस वजह से स्वेलिंग आ जाती है और महिला को काफ़ी पेन होना चालू हो सकता है। तो इसलिए इसके लक्षणों को आपको पहचानना है। आपको पेट के निचले हिस्से में काफ़ी दर्द होगा, तो इसलिए आपको इसका ट्रीटमेंट समय पे लेना है। बात कर लेते हैं पांचवें कारण की। पांचवा कारण होता है यूटीआई। जी हाँ, महिलाओं में बहुत ही आम प्रॉब्लम ये है, बहुत कॉमन ये प्रॉब्लम है। यूटीआई होने समय, जब यूटीआई महिला को चल रहा है, यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन जब महिला को चल रहा है, तो इस टाइम पे भी पेन होना स्वाभाविक सी बात है। तो इसलिए इसका ट्रीटमेंट आपको समय पे लेना है, क्योंकि यूटीआई इन्फेक्शन जो होता है वो आपके बच्चेदानी तक भी ना पहुंच जाए, इसलिए आपको समय रहते इसका ट्रीटमेंट लेना है ताकि ये और ऊपर ना बढ़ सके और आपको इंटरकोर्स करने समय पेन ना हो। इसलिए आपको इस चीज़ का समाधान निकालना है समय रहते ही और इस चीज़ को समझना है। बात कर लेते हैं छठे कारण की। छठा कारण होता है पीरियड के दौरान या फिर पीरियड होके बंद हो गए हैं तो उस टाइम पे जो है बॉडी में हार्मोनल चेंजेस हो रहे होते हैं, तो इस वजह से भी आपको इंटरकोर्स करने समय पेन हो सकता है। वैसे मैं आपको जानकारी के लिए बता दूं कि आपको पीरियड के दौरान इंटरकोर्स करने से बचना चाहिए और अगर आप कर भी रहे हैं तो आपको कॉन्डम का उपयोग करना चाहिए ताकि आप इन्फेक्शन से बच सकें, क्योंकि इस टाइम पे बच्चेदानी का मुंह खुला हुआ होता है, आपको इस टाइम पे इन्फेक्शन ऊपर तक जाने के रिस्क होते हैं। सातवें और आखिरी कारण की हम बात करेंगे वो है आपके बच्चेदानी में सिस्ट होना, यानी कि गांठ होना। जी हाँ, गांठ होने की वजह से भी कई बार महिला को जो है पेट के निचले हिस्से में दर्द होना, इंटरकोर्स करने समय दर्द होने की संभावना हो सकती है। तो गाइस, हमने जाने सात ऐसे कारण जिससे कि आपको पेन हो सकता है सेक्सुअल इंटरकोर्स करने समय। तो अगर आपको इनमें से कोई भी प्रॉब्लम है तो समय रहते ट्रीटमेंट लीजिए, क्योंकि ये बीमारियाँ आपको आगे चल के भी नुकसान पैदा कर सकती हैं। ना सिर्फ आपको इंटरकोर्स करने में प्रॉब्लम होगी बल्कि आगे चल के भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। रही हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर हिट करें ताकि आपको इसी तरह के वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें, आपसे वीडियो मिस नहीं हो। कोई भी और सवाल है या फिर टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो नीचे हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और हम मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.